हालो दोस्तों स्वागत है आपका इस नए वीडियो में इस वीडियो में हम मोडिफाइड टूल बार के कुछ कमांड को समझेंगे इसके पहले वाले वीडियो में मैंने modify toolbar के कुछ command को explain कर दिया था अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाकर कि उस वीडियो को देखिए नेचे description में link दे दिया हूँ और इस वीडियो में modify toolbar के बचे हुए कुछ command को समझेंगे अगर आप चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को subscribe करिए लाइक कीजिए share कीजिए और comment करना मत भूलिए लेगा चलिए इस वीडियो में modify toolbar के कुछ command को समझेंगे copy copy मतलब किसी भी object को आप select करके copy command को use करके उसको unlimited copy कर सकते हैं जैसे कि मैं यहां object ड्रो किया हूँ और इसी को मेरे को copy करना है तो मैं यहां object को select करूंगा और right click करूंगा तो यहां आप copy सिकन दे सकते हैं यहां से जाकर आप copy कर सकते हैं या फिर आप यहां modify में जाकर के यहां से copy command को active कर सकते हैं तो आप तीन जगह से copy command को active कर सकते हैं तो मैं यहाँ object को select किया हूँ right click यहाँ से copy command को मैं active करता हूँ तो मैं यहाँ copy command को active दिया तो इस प्रकार से हम किसी भी object को आप copy कर सकते हैं और थोक वान रखने से आपके वाल 90 degree के एंगल में ही object को खोपी कर पाईएगा जैसे कि अभी oso app है तो मैं किसी भी एंगल में object को copy कर पाँगा यह केवल 90DG के एंगल में ही object को खोपी हो रहाया है अगर आप किसी भी object को एक ही बाड़ में उस object का 10 copy करना चाहते हैं तो आप array command को यूज़ करके उस object का एक ही बाड़ में 10 copy कर सकते हैं मैं दिखाता हूँ अभी मैंने यहां से copy command को एक्टिप किया object को select किया और अपने keyboard से enter तो मैं उस object को copy कर रहा हूँ तो यहां नीचे में देखिए यहां command box में आपको array नजरा रहा होगा तो इस command को मैं एक्टिप करता हूँ तो पुछता है enter number of item to array मतलब आपकी आप जो object को select की हैं उस object का आप कितना copy करना चाहते हैं वो नंबर दीजिए तो मैं यहां 10 देता हूँ फिर इंटर तो यह देखिए इस object का 10 copy एक ही साथ में एक ही बार में 10 copy आ गया अब object to object distance पूछ रहा है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस मैंने दोस नंबर दिया था तो यह दोस copy एक ही बार में copy हो गया तो इस प्रकार से आप array command का यूज़ करके आप जितना चाहे उतना copy कर सकते हैं एक ही बार में आप copy command और array command को समझ गया होंगे उसके बाद है mirror mirror मतलब आप किसी भी object को select करके उस object का mirror कर सकते हैं जैसे कि मैंने यहाँ circle ट्रो किया हूँ मेरो कि इसको mirror करना है तो आप यहां जाकर के modify में जाकर कि यहां से आप mirror command को एक्टिव कर सकते हैं या फिर आप अपने keyboard से अपने keyboard से मैंने एंटर प्रेस किया तो आप देख सकते हैं इसक्रीन पर की mirror आगे आगे आप एंटर किया कमांड को सिलेट किया अब अप्शन दे रहा है कि जिस object को आप mirror किया है उस object को क्या आप करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते हैं तो मैं यहां नो दे देता हूं तो यह अबजेक्ट इरेज नहीं हुगा अगर अगर आप वहां यह कर देते तो यह जो अबजेक्ट है यह इरेज हो जाता यह डिलीट हो जाता तो इरेज मिरर कमांड को फिर देखते हैं इसी को मेरे को मिरर करना है इस object को मेरे को मिरर करना है तो मैं यहां से मोडिफाई में जाओंगा मिर्र को एक्ठिब करूंगा कमांड को सिलेक्ट करूंगा अपनी कीबोड से इंतर क्रेसों करूंगा यहां देखिए फिर ओपर संदेaea का इस अपजर्व्जेक्ट यहाँ यह 54 करूंगया। यह जो जिस कमांड को मैंने जरू जिस उब्जेक्ट को मैंने में लीडवा था हुझ नहीं युआ जिसको मैंने मीर किया है वही लीडवे ओगया है, मीरर हो के जो आपजेक्ट बाहर निकला है वह डिलिट More वहां नो करने से वह डिलीट नहीं होगा और येस करने से वह डिलीट हो जाएगा आप मिरर कमांड को समझ गया होंगे फिर उसके बाद है कि बाद अगला कमांड है फिलेट को समझते हैं फिर अगला कमांड को देखते हैं तो यहां अगला कमांड है आपका फिलेट को समझने πα्रीवाइब करें रहे हैं तो मैं एहां से कुछ से आपढ़ कर ने के लिए के लिए कॉर नएक और jaki देखिए कडर के यह कुर ने जब अपने कीबोड खेंटर करीएगा और नब अपने keyboard से इस प्रेस्ट करिएगा तो वो command फिर active हो जाएगा तो मैं यहां first point first object select करता हूं और फिर लिख रहा है कि select second object और shift select to apply corner और फिर मैं second object to select करता हूं तो यह देखिए corner to corner corner to corner यह joint हो गया इस प्रकार से आप fillet command को यूज़ कर सकते हैं corner to corner करने के लिए first object second object तो यह देखिए एक रहा हो गया आप देख सकते हैं यहां मैं corner to corner joint हो गया है फिलेट कमांड को यूज़ करके आप जब फिलेट कमांड एक्टीब करते हैं ऐसे corner to corner करने के लिए आपको यह हमेसा ध्यान लखना पड़ेगा कि इसका रेडियस जीरो होना चाहिए तभी ऐसे यह corner to corner joint हो पाएगा रेडियस में बढ़ा करके देखता हूं तो मैं यहां से अपने keyboard से एफ इंटर और और इंटर तो मेरे को अब रेडियस दिना है है अब इसक्रिण बढ़ा है कि वैसे कुछ अर्क जैसा ईसे कुछ गॉर रहा है अब देख सकते हैं यहां नीचे में रीडियस नहीं एक्टिब किया हूं यह वल्फिल यहां आर्ग जैसा कुछ नहीं है नहीं दिख रहा है आपको लेकिन उपर में मैंने ड्रेडियस कमांड को एक्टिप करके उस कॉर्णर को जॉइंट किया हूं तभी जाकर के यह देखिए यह कॉर्णर यह आर्ग जैसा हुआ है अगर आपको रेडियस का जरूरत हो तभी रे जॉइंट होगा तो देख सकते हैं आप अकर फिलेट कमांड को एक्टिप करके रेडियस देते हैं तो कुछ यह इस प्रकार से ऐसे कुछ ड्रा होगा रेडियस अगर आप देते हैं तो और अगर आप रेडियस नहीं देते हैं रेडियस जिरो लगते हैं तो यह कुछ इस तो आप फिलेट करके आप रेडियस भी दे सकते हैं और नहीं भी दे सकते हैं आप अपने ड्रोइंग के अनुसार रेडियस दे सकते हैं यह कुछ रेडियस देने से इस प्रकार से ड्रोगा और रेडियस नहीं देने से यह कुछ इस प्रकार से ड्रोगा तो फिलेट को आप स पर फिलेट कमांड को ऐसे भी यूज कर सकते हैं फिर देखिया मैंने फिलेट के बाद अगला कमांड आपका चांफर मैं चांफर कमांड को एक्टिप करता हूं तो यहां नीचे दिखिए डिस्टेंस और अंगूलर यह ब्सकति कमांड है यह हमारे लिए बहुत important है कि मैं डिस्टेंस पर दिस्टेंस दिखाता हूं स्टेंस वह क्लिक करता हूं तो यहां लिखता है स्पेसिफड स्ट्र चांफर सेथेंस ábार्चान्फर जिए स्थना है मैं यहां समस्ट्र ऐसे कर दोंगा इस लाइन को जिस पर मेरों को 15 डिस्टेंस सप्लाई करना है और फिर मैं सेकंड इसको सिलेक्ट करूंगा तो यह 15 और 25 की दूरी पर यह चांफर हो गया है चलिए हम इसको चेक करते हैं एक बार तो यह देखिए मैंने यहां से यहां तक का डिस्टेंस जो फस्ट दिया था व दिस्टेंस को समझ गाँगे चलिए फिर एंगल को देखते हैं चंफर कमांड को मैं है एक्टिऴ करता हूँ फिर यहाँ एंगल आप को नजटा राएगा कमांड बॉक्स में मैं एंगल को एक्टिव कार्ता हूँ इस्पेशिफऍाइज चंफर लेंफ आन्थ ओन एंटर करता हूं तो यहां इस फस्ट लाइन को सिलेक करता हूं और फिर सेकंड लाइन को सिलेक करता हूं तो यह डिस्टेंस था और एंगल 45 था तो चलिए इसको चेक करते हैं यह यह वैसा ही ड्रो हुआ है जैसा मनें ड्रो किया था मैं डिस्टेंस दिया था तीस और एंगल दिया था 45 तो यह वैसा ही ड्राव हुआ है यहां मैं एंगल नहीं दिया था यहां मैं केवल डिस्टेंस दिया था डिस्टेंस यहां से कमांड बॉक्स में लाकर करके डिस्टेंस को एक्टिप किया था और यहां डिस्टेंस केवल दिया था फर्स्ट डिस्टेंस दिया था 15 और सेकेंड डिस्टेंस 25 दिया था और यहां मैंने फर्स्ट डिस्टेंस दिया हूं 30 और सेकेंड एंगल दिया हूं मैं 45 डिगरी तो उसी यह एंगल में ड्रॉ हुआ है और फिर मैं चामफर में ट्रीम कमांड को एक्टिब करके आपको दिखाता हूं यहां चामफर को एक्टिब करता हूं यहां से और यहां यह दिखिए नीचे कमांड बॉक्स में ट्रीम दिख रहा है आपको तो मैं ट्रीम को एक्टिब करूंगा तो आपको यहां option दिख रहा होगा trim और no trim यहां भी trim को on किया गया है तो मैं यहां से no trim को on कर देता हूं और फिर मैं इस पर jumper apply करता हूं तो यह देखिए यह trim नहीं हुआ वहाँ पहले no trim था पहले sorry वहाँ trim था तो यह देखिए यहां यह trim हुआ है trim को on किया था तो इसलिए यहां से यह chamfer मैंने apply किया तो यह यह trim हो गया लेकिन मैंने इसमें trim में जाकर करके मैं no trim को on किया हूं तो यह trim नहीं हुआ है और chamfer apply हुआ है तो इस परकार से आप distance, angle और trim को apply करके chamfer आप use कर सकते हैं chamfer command को active करके आप इस प्रकार से अपने drawing में use कर सकते हैं तो आप chamfer command को समझ गया हूंगे तो इसके बाद अगला command ब्लेंड कर ब्लेंड कर को देखते हैं मैं यहां जाकर के ब्लेंड कर को active करता हूं और first object लिख रहा है वहां screen पर देखिए select first object मैं इस पर click करता हूं और फिर लिख रहा है select second object मैं इस पर click करता हूं तो यह कुछ इस प्रकार से ऐसा एक SP line ड्रौ हुआ है देखिए यहां SP line श्रो कर रहा है देखिए यहां command पर तो इस प्रकार से आप ब्लेंड कर को active करके आप अपने drawing में SP line को ड्रौ कर सकते हैं तो आप chamfer को समझ गया हूं फिर उसके बाद अगला command है आपका explode, explode को समझते हैं, explore मतलब आप drawing करते किसी भी object को आप j enter करके सारे object को एक जगा आपने join कर दिया है और फिर आपको उसको अलग-अलग करना है तो आप explode command को active करके आप सारे object को अलग-अलग कर सकते हैं जैसा कि यहां देखिए जो object मैंने जैसारे object अलग-अलग है तो मैं पहले इसको जोइन करके एक जगा कर देता हूं, polyline कर देता हूं जोइन करके फिर उसके बाद इसको मैं explore command को active करके इसको अलग-अलग करूंगा यह object को select करता हूं और j enter करता हूं यहां देखिए screen पर दिखा रहा है, j, मैंने अपने keyboard से j, जोइन कर देता हूं तो यह सारा जोइन हो गया है, polyline में convert हो गया है, यह सारा line, अगर फिर मेरे मेरे को इसको अलग-अलग करना है, तो क्या करूंगा, तो यहां जाकर के मैं explore command को active करूंगा, या फिर अपने keyboard से e x enter करूंगा, तो explore command active हो जाएगा, तो मैं यहां modify में जाकर के explore command को active करता हूं, और इस object पर मैं, जिस object को मेरे को अलग-अलग करना है, उस object को मैं select करता हूं, और enter करता हूं, तो यह देखिए, सारा जो object है, वो अलग-अलग हो चुका है, अलग-अलग select हो रहा है, तो इस प्रकार से आप explore command को active करके, आप सार किसी भी object को अलग- कर सकते हैं इस वीडियो में इतना ही आई होप कि आपनों को ये सारा कमांड जो मैंने explain किया होगा वो आपको समझ में आया होगा अगर समझ में आया है तो प्लीज कॉमेंट करके जरूर बताएगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक कीजिए सेयर कीजिए कॉमेंट जरूर करिएगा फिर मिलते हैं अगरे वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार